नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज सर हम बात करने वाले हैं, बड़ी ही बेसिक चीज़ है आपकी गाड़ी में पर बहुत जरूरी चीज़ है। आज हम बात करने वाले हैं सर thermostat वाल्व के बारे में। हुआ यह है कि मेरे को एक सवाल आए थे, काफ़ी सवाल आए थे thermostat के रिगार्डिंग ही कि सर इसको निकालने से फ़ायदा होगा, नुकसान होगा, निकाल देने से कोई दिक्कत तो नहीं होती है, कितने टाइम तक निकाल सकते हैं, साथ में इसका काम क्या है और क्या क्या चीज़ें रहती हैं, और अगर ख़राब है तो पता कैसे चलेगा, और किस तरह से ये ख़राब होता है, इस सभी चीज़ों के ऊपर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं, आपका जो thermostat वाल्व है वो कुछ इस तरह का रहता है, ठीक है। ये इसमें <clears throat> जैसे आप देखेंगे अंदर में क्या मैकेनिज्म रहता है, ये इसकी आउटर साइड है। आउटर साइड में बोलूँ तो मतलब ये वाली जो साइड रहेगी ये आपके जाके ब्लॉक, ब्लॉक की तरफ में रहेगी, आपके इंजन की साइड में, और ये वाली जो साइड रहेगी ये रेडिएटर की, मतलब आउटलेट की तरफ में ये रहेगी। और ये जो पार्ट देख रहे हैं आप बीच में, इसके अंदर में एक्चुअल में वैक्स होती है। ये इसमें जो वैक्स है वो इस तरह से डिजाइन की गई है, ये मटेरियल इस तरह से डिजाइन किया गया है। सभी को पता है मोम जो है वो मतलब वैक्स जो होती है वो जिस टाइम पे हम उसको हीट करते हैं तो वो पिघलती है टेम्परेचर के साथ में। सेम उसी मैकेनिज्म पे ये काम करता है। मतलब इसको इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि जब ये पिघले, मतलब अंदर इसका मोम पिघले, तो ये जो स्प्रिंग होता है आप देख रहे हैं बीच में, ये ऐसे कंप्रेस होती है ये चीज, मतलब अंदर को दबती है, ठीक। मोम पिघलने के बाद में एक्सपेंड होता है, उसके बाद में ये दबता है अंदर को, तो ये खुलता है और बंद होता है, ओपन होगा और क्लोज होगा, यही इसका मैकेनिज्म रहता है मेन। और जिस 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 तरह से टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये वाल्व ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद में आपका जो कूलेंट है, तो कूलेंट का आपको मैं एक मैकेनिज्म भी समझा देता हूँ सर मोटा मोटा। कूलेंट आपका जैसे मान लो रेडिएटर से आप शुरू करते हैं या फिर वाटर पंप से आप शुरू करते हैं। वाटर पंप से अगर आपका कूलेंट फ्लो करना शुरू करता है, उसके बाद में आपके छोटे छोटे वाटर जैकेट्स बने होते हैं आपके इंजन में, मतलब ब्लॉक में बने होते हैं, वहां से होके गुजरता है। उसके बाद में आपके जब इंजन से बाहर निकलता है वो, तो उसको thermostat से होके निकलना पड़ता है, यहाँ से होके वो उसको निकलना पड़ता है। Thermostat लग रखा है, उन दोनों के बीच में दीवार है, मतलब इंजन की बाहर की साइड और अंदर की साइड में ये एक बैरियर है, एक दीवार है। तो जब ये बंद रहेगा तो होगा ये, वाटर पंप तो आपका चल ही रहा है, कूलेंट आपका अंदर ही अंदर सर्कुलेट कर रहा है इंजन के अंदर ही। और उसका मेनली रीजन ये है कि ये एक सर्टेन टेम्परेचर के ऊपर में डिजाइन किया जाता है। हर गाड़ी का अलग होता है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, हर गाड़ी के लिए अलग वाल्व डिजाइन किया जाता है क्योंकि उसकी एक टेम्परेचर रेंज होती है। यहाँ पे लिखा भी रहेगा, अगर आप पढ़ पाए, यहाँ पे शायद नहीं पढ़ पा रहे होंगे, 82 डिग्री सेंटीग्रेड पे है, ये वैगनार का है, ऑलरेडी सबको पता ही है। मेरे पास में सेवन्थ हैंड है और उसमें था नहीं खराब, मतलब खराब तो क्या उसमें था ही नहीं जब मैं निकाल के देखा हूँ, आपको वीडियो दिखाऊंगा अभी मैं। तो ये 82 82 डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको डिजाइन किया गया है। अब ये क्या करेगा, इसको टेस्ट भी आपको मैं करके दिखाऊंगा कि टेस्ट कैसे करते हैं। आपका वाल्व अगर खराब हो जाए, अगर आपको लग रहा है 82 डिग्री सेंटीग्रेड पे जैसे ही आपका कूलेंट पहुंचेगा, ये धीरे धीरे खुलना शुरू कर देगा। और जैसे ही, जैसे मान लो 95 पे ये इंजन डिजाइन है, जो एफ़ टेन डी इंजन है, मतलब ऑल्टो और वैगनार जो 1.1 लीटर आती थी या बाकी गाड़ियां भी, तो 82 से लेके 95 तक ये इंजन, इंजन डिजाइन है। 82 डिग्री पे ये खुलना शुरू कर देगा। 82 के बाद में 95 जब डिग्री टेम्परेचर पहुंच जाएगा, उस टाइम पे फुल्ली एक्सपेंड हो जाएगा, मतलब फुल्ली ओपन हो जाएगा। तो ये thermostat वाल्व की वर्किंग हो गई एक मोटी मोटी, कि जब भी मतलब 82 से पहले नहीं खुलेगा। याद रखिएगा, जब भी आपका इंजन के कूलेंट का टेम्परेचर जब तक बयासी डिग्री नहीं पहुंचता है तब तक ये खुलेगा नहीं, तब तक आपका जो कूलेंट है आपके इंजन में ही सर्कुलेट करता रहेगा, गर्म होता रहेगा वहां पे। रीजन सिंपल सा है, आपकी गाड़ी को एक सर्टेन टेम्परेचर चाहिए, एक टेम्परेचर चाहिए वर्किंग कंडीशन के लिए। तो जब बयासी डिग्री पे पहुंच जाएगा उसके बाद में धीरे धीरे खुलना शुरू कर देगा और 95 पे बिल्कुल ओपन हो जाएगा ये, और पूरी तरह से आपका जो कूलेंट है यहाँ से बिल्कुल पूरी तरह से रेडिएटर की तरफ में फ्लो करना शुरू कर देगा। और रेडिएटर के बाद में कूलिंग फैन रख लग, लग रखा है, कूलिंग फैन उसको ठंडा करेगा कूलेंट को, फिर से ये सर्कुलेशन शुरू हो जाएगा। जैसे ही कूलेंट ठंडा होगा तो ये फिर बंद हो जाएगा, धीरे धीरे बंद होना शुरू हो जाएगा। इसकी वर्किंग एक्चुअल में प्रैक्टिकल वर्किंग और इसकी चेक करने का तरीका आपको एक अलग वीडियो में उसका पक्का दिखाता हूं आपको, बड़ा आपको अच्छा लगेगा, सही तरीके से आप समझ पाएंगे। तो ये तो होगी इसकी वर्किंग कि ये इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है, किस तरह से रखता है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो इसके खराब होने के सर दो मेन चीजें रहती हैं, या तो ये स्टक ओपन है या तो ये स्टक क्लोज है। मतलब या तो पूरी तरह ओपन होने के बाद में ये वहीं फंस गया है, या फिर एकदम बिल्कुल ओपन ही नहीं हो रहा है, ये मतलब बिल्कुल खुल ही नहीं रहा है, इसके अंदर का जो कंपाउंड है वो खराब हो चुका है किसी कारण से, तो ये स्टक क्लोज है। या फिर स्प्रिंग जो है, मेनली एक्चुअल में स्प्रिंग खराब होती है, तो जो स्प्रिंग है इसकी ये खराब हो चुकी है और ये स्टक क्लोज है। तो दो ही कारण होते हैं, या तो स्टक ओपन या तो स्टक क्लोज, या फिर कई बार होता है ऐसा कि जो thermostat हाउसिंग होती है वहां से हल्की फुल्की लीकेज जो आना शुरू हो जाती है। करते क्या है मिस्त्री लोग, ये जो ऊपर में गैस्केट लग रखी है ना, जब भी आप thermostat लेने जाएंगे, अच्छा याद रखिएगा हमेशा नया जब आप thermostat लेंगे, ये गैस्केट जो ब्लैक कलर की आप देख रहे हैं, अगर इस तरह का आपका thermostat है तब आपके पास में ये ब्लैक कलर की गैस्केट जो है उस thermostat पे हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए। अगर ये गैस्केट नहीं है तो वहां पे लीकेज वीकेज हंड्रेड परसेंट रहती है और फिर इसका कोई मतलब भी नहीं रह गया, क्योंकि कूलेंट जो वो बाईपास कर जाएगा हल्का थोड़ा छोटा छोटा सा। तो ये तो हो गई एक चीज। अब मिस्त्री एक यहाँ पे गलती करते हैं। अब अगर ये स्टक क्लोज है, मतलब बिल्कुल एकदम खुल नहीं रहा है, तब क्या होगा, आपका गाड़ी का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, 82 से 95 पहुंच गया, 95 से 100 पहुंच गया, आपका कूलिंग फैन ऑन होगा नहीं होगा उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ब्लॉक में से आपके रेडिएटर तक कूलेंट पहुंचेगा ही नहीं, क्योंकि ये वहां पे उसको रोक के रख लेगा। आपकी गाड़ी करेगी ओवरहीट, ओवरहीट करने की वजह से, उस वजह से फिर हेड गास्केट लीकेज होती है, इसलिए फटती है हेड गास्केट, तब फटेगी ओवरहीटिंग, इसके कारण ओवरहीटिंग होती है। तो एक तो चीज ये होगी, और उसी की वजह से क्या होगा, कूलेंट अंदर ही एक्सपेंड करेगा, एक्सपेंड करने के बाद में हेड में कई बार क्रैक भी आ जाते हैं, और जो आपकी हॉर्स पाइप वगैरह है वो भी इसकी वजह से कई बार फटती है, जो प्रेशर बिल्डअप होता है बहुत ज्यादा। तो जो लोअर रेडिएटर होज है आपका, वो कई बार इसकी वजह से फूल जाता है या फट जाता है, ये एक ये भी कारण रहता है। तो ये तो हो गया स्टक क्लोज। स्टक क्लोज की वजह से 100% आपकी गाड़ी में ओवर हीटिंग होगी। तब आपको पता लग जाता है कि thermostat निकालने के बाद में फिर आपको इसको चेक करना पड़ता है। चेक करने के बाद में ही आप कंफर्म कर सकते हैं कि हीटिंग जो ओवर हीटिंग हो रही है वो thermostat की वजह से हो रही है, किसी और वजह से हो रही है। पहला तो ये हो गया। दूसरा होता है इसका स्टक ओपन का। स्टक क्लोज का मैंने आपको बता दिया, गाड़ी ओवरहीट करेगी। अगर ये स्टक ओपन हो जाता है तब होगा क्या, जिस जैसे ही आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे उसी टाइम पे आपका कूलेंट जो है वो फ्लो करना शुरू कर देगा पूरे पूरे इंजन में, मतलब उसके लिए कोई रुकावट ही नहीं है, और पूरा रेडिएटर की तरफ भी जाना शुरू कर देगा। रेडिएटर में वैसे ही कूलिंग फैन लग रखा है और आपकी गाड़ी मूविंग है, मूविंग के टाइम पे तो हवा से भी वो आपका ठंडा कर रहा है सारा, तो कूलेंट जो है वो <clears throat> इतना गर्म हो ही नहीं पाएगा इतनी जल्दी। आप देखेंगे जो आपकी टेम्परेचर की सुई है वो ऊपर ही नहीं उठ रही है। बहुत देर होगी आपको गाड़ी चलाते हुए, आपको लगेगा कि आपका जो थर्मो मतलब जो सेंसर है, जो ईसीटी सेंसर है, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर है, हो सकता है वो खराब है, पर वो यहाँ पे या तो ये होगा ही नहीं आपकी गाड़ी में, या फिर ये स्टक ओपन होगा तब ये दिक्कत आती है। तब आपको इंडिकेशन पता लग जाती है कि गाड़ी यार हीट ही नहीं हो रही है, वार्म अप ही नहीं हो रही है। तो वार्म अप नहीं होगी तब क्या होता है, माइलेज की दिक्कत आती है। मेन एक कारण सबसे ज्यादा बड़ा जो है वो यही रहता है। अगर ये स्टक ओपन है तब <clears throat> ओवर हीटिंग की समस्या इतनी जल्दी नहीं आती सर, क्योंकि गर्मियों में बहुत सारी जगहें ऐसी हैं, जैसे राजस्थान के एरिया हो गए, थार के एरिया हो गए, वहां पे कुछ लोग इसको निकाल देते हैं। निकालते इसलिए हैं कि उनको लगता है कि गाड़ी अभी ओवरहीट नहीं होगी, मस्त एकदम कूलेंट चलता रहेगा ठंडा। हाँ ये है कि कुछ कुछ जगह में फायदा करता है, कुछ जगह में नुकसान करता है, पर मैं कभी रिकमेंड नहीं करूंगा आपको। मेनली अगर स्टक ओपन है, ये स्टक ओपन होने के बाद में आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो जल्दी से वार्म अप नहीं हो पाएगा, आपकी फ्यूल एफिशिएंसी है वो बहुत कम हो जाएगी, आपका जो आ, मतलब माइलेज है आपकी गाड़ी की बहुत कम आएगी। तो ये दो ही मेन कारण रहते हैं। तीसरा कारण तो आपको मैंने बता ही दिया कि इसकी गास्केट वगैरह कई बार फट जाती है और फिर वहां पे लीकेज होना शुरू हो जाती है, तो ये चीजें रहती हैं। तो यही था। और अगर आपको इसको निकालना है तो निकालने का पर्पस मेरे को समझ में नहीं आता कि आ, कुछ लोग निकालते हैं, कुछ लोग बोलते हैं, तो स्पेशली अगर आप विंटर एरियाज में रहते हैं सर तब तो इसको बिल्कुल मत निकालिएगा, क्योंकि आपको ये बहुत ज़्यादा नुकसान करेगा फिर, क्योंकि आपकी गाड़ी जो है वो सर्टेन टेम्परेचर पे पहुंच ही नहीं पाएगी। हालांकि आपको मैं वीडियोस दूंगा, अभी मैं अपनी गाड़ी में निकाल के देखा था तो ये था ही नहीं, मैंने सेवन्थ हैंड खरीदी, अब किसने क्या क्या पचड़े किए हैं बीच में तो सब खोल के पता चलेगा, तो उसमें तो था ही नहीं, इसलिए मैं लेके आया था और सोचा था आपके लिए एक वीडियो बना दूं छोटी सी। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।